Hey everyone, welcome और welcome back to my channel. So ये शॉर्ट्स मैंने कल या परसों ही शेयर आप लोगों के साथ किया था, जिस पर बहुत सारे कमेंट आए कि साड़ी का लिंक दे दो। अच्छा, साड़ी जो है वो इंस्टाग्राम से है। बहुत सारे पीसेस, मतलब इंस्टाग्राम पे बहुत सारी साड़ी ऐसी होती हैं जो मुझे बेहद पसंद आती हैं, तो उन्हें मैं यूट्यूब पर डाल देती हूँ, जिससे कि अगर आपको चाहिए तो फटाफट आप इंस्टाग्राम से इनकी शॉपिंग कर सको। अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत ही प्यारा कलेक्शन साड़ी का वहाँ मैं शेयर करती हूँ। उसके अलावा एक मोस्ट कॉमन कमेंट था कि शिखा ये मेकअप लुक और हेयर स्टाइल ट्यूटोरियल शेयर करो। हेयर स्टाइल तो मैंने ऐसे ही बना लिया था, मतलब ऐसे ही बन गया था, बट रही बात मेकअप लुक की, तो यस, मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली अपना यही वाला मेकअप लुक। ये जो मेकअप लुक है ना, इस तरह का है, क्योंकि मैंने पाँच से छः साड़ी या फिर सूट्स, मतलब सब कुछ एक मिक्स कलेक्शन शूट किया था, तो इस तरह का मेकअप मैंने किया है जो हर एक ड्रेस के साथ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने लगाया टोनर। टोनर के बाद मैंने अप्लाई किया ये फेस सीरम, क्योंकि मेरी स्किन जो है ड्राई है। अगर आपकी स्किन नॉन ड्राई है तो आप ये वाला पार्ट जो है स्किप भी कर सकते हैं। टोनर को अच्छे से सूखने दिया, देन सीरम को अच्छे से अप्लाई किया, जिससे कि वो मेरी स्किन के अंदर सही से एब्जॉर्ब हो जाए, क्योंकि स्किन अगर हम अच्छे से प्रेप करेंगे ना तो ही मेकअप टिकेगा। उसके बाद मैंने अप्लाई किया सनस्क्रीन, और जितने भी प्रोडक्ट्स हैं सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो ईजिली आप वहाँ से इन प्रोडक्ट्स की शॉपिंग कर सकते हैं। सनस्क्रीन को मैंने अपने पूरे फेस पर और नेक पर अच्छे से अप्लाई कर लिया। उसके बाद मैंने लगाया प्राइमर। अच्छा, मेकअप जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होने वाला, लेकिन प्रोडक्ट अच्छे खासे यूज़ होते हैं, मतलब नो मेकअप मेकअप लुक में भी अच्छा खासा मेकअप होता ही होता है। उसके बाद मैंने अप्लाई किया ये फाउंडेशन। फाउंडेशन को अच्छे से एक्टिवेट करेंगे और बहुत मतलब ये ना फाउंडेशन जो है फुल कवरेज नहीं, एक नॉर्मल कवरेज आपको देता है। इसी वजह से जो मेरे फेस पर एक तो दाने हैं ना वो आपको विजिबल होंगे, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ नहीं लगाया कि दाने या डार्क सर्कल्स में छुपाऊं। बहुत ही नॉर्मल सा मेकअप मैंने किया जो ग्लो करे और वेस्टर्न और इंडियन सभी अटायर पर अच्छा लगे। फिर मैंने एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया, और ब्यूटी ब्लेंडर जो था वेट था, ये तो खैर आप सभी को पता ही होगा। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैंने अप्लाई किया कंसीलर। कंसीलर यार अगर आप कोई बढ़िया सा कंसीलर ढूंढ रहे हो ना तो इससे अच्छा ऑप्शन नहीं होने वाला। ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा कंसीलर है। प्लस मैंने कंसीलर और फाउंडेशन अब दोनों ही देखो कि मैंने इनकी शेड ना बिल्कुल भी लाइट नहीं ली है। अगर हम थोड़ी सी भी लाइट टोन ले लेते हैं ना, स्पेशली फाउंडेशन की, तो वो हमारे मेकअप को ग्रे कर देता है। लेकिन मैं कंसीलर की भी एक नॉर्मल टोन ही यूज़ करती हूँ, जिससे कि बहुत ज़्यादा मतलब अंडर आई और जो हाईलाइटेड एरिया बहुत ज़्यादा पॉपअप ना हो। डे लुक में इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता।
रात में तो फिर भी चलता है, लेकिन अगर डे मेकअप की बात करें ना तो हल्का फुल्का अच्छा लगता है। सो कहीं भी डे फंक्शन में आप इस मेकअप लुक को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद लिया मैंने ये लूज़ पाउडर और ये है ब्रांड शुगर से, लिंक इसका भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसे मैंने, आप देख सकते हो, अपनी मतलब फेस की शेप दी है इसी से ही, अंडर आई में लगाया और ऐसे ही छोड़ दिया। उसके बाद कॉम्पैक्ट लिया, ब्रश में, एक फ्लफ़ी ब्रश में अपनी आइज़ को सेटल डाउन किया। अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक आइज़ चाहिए तो आप आइज़ पर कंसीलर लगाइएगा, उसके बाद मेकअप कीजिएगा। लेकिन मेरे को बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक नहीं चाहिए थी, एक सटल सा लुक मेरे को चाहिए था, तो इसीलिए मैंने डायरेक्ट सिर्फ कॉम्पैक्ट से सेट किया। आप देखो कि मैंने बिल्कुल भी कंसीलर नहीं लगाया था, कॉम्पैक्ट से सेट किया और शुरू कर दिया भाई आई मेकअप करना। यहाँ पर एक लाइटर शेड ली, ये वाला पैलेट, इसमें आपको सारी शेड्स मिल जाएंगी। अगर आपको डार्क लाइट मतलब किसी भी तरह की आइज़ का मेकअप चाहिए तो ये वाला पैलेट सफिशिएंट होने वाला, बहुत सारे पैलेट की नीड आपको नहीं होगी। तो यहाँ पर मैंने लाइट शेड से अपनी जो आईलिड है उनको सेटल डाउन किया। उसके बाद मैंने ऑरेंज टोन ली और ये वाली जो ऑरेंज टोन है मैंने इसलिए ली क्योंकि मेरे को बहुत सारे कलर शूट करने थे, मतलब सिंगल सिंगल करती तो यार <laughs> पूरा दिन मेकअप करने में ही जाता। तो ये जो शेड है वो ऐसा है कि साड़ी के साथ, सूट के साथ हर एक तरह से अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा आंखें मतलब एकदम पॉपअप नहीं होती हैं। तो आप देखो मैंने आउटर कॉर्नर पर प्रोडक्ट को डिपॉजिट किया है, उसके बाद उसे इनर कॉर्नर तक सर्कुलर वे में मैंने उसको मर्ज किया है। बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट हम नहीं लेंगे, मतलब जितना डार्क आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हो, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके लेना। मतलब शुरुआत में अगर ज़्यादा ले लेते हैं ना तो वो बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड लगना शुरू हो जाता है और इतने अच्छे से आप उसे ब्लेंड भी नहीं कर सकते हो। सो यहाँ आप देखो, मतलब यही प्रोडक्ट मैंने थोड़ा सा ऊपर की तरफ लगाया और एक ऑरेंजिश टोन मुझे दिख रहा था। यही कलर अगर आपको एकदम ब्राइट दिखाना है तो कंसीलर के ऊपर अप्लाई कीजिएगा, तब जो भी आप कलर यूज़ करोगे ना उसका एक्चुअल कलर निकल के आएगा अगर कंसीलर के साथ यूज़ करते हैं। उसके बाद ये जो पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ मेरा most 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 favourite है और ये है ब्रांड मनीष मल्होत्रा से। ये वाला फ़िलहाल आउट ऑफ स्टॉक है, तो इसके जैसा जो दूसरा है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। वैसे प्राइस का बहुत डिफरेंस है, ये तेरह सौ चौदह सौ के आसपास का है छोटा सा, और वो आपको पाँच सौ साढ़े पाँच सौ मिल जाएगा। उसका भी पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी है। सो यस, यहाँ पर इसका ग्लिटरी जो शेड है, गोल्डन ग्लिटर है, वो मैंने अप्लाई की और यस आई मेकअप डन। उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी आईलाइनर। आईलाइनर हमेशा मैं सेंटर से स्टार्ट करती हूँ, कभी भी स्टार्टिंग से स्टार्ट नहीं करती। थोड़ा मोटा पतला होने का डर रहता है, इसलिए मैं हमेशा सेंटर से स्टार्ट करके फिर स्टार्टिंग में जाती हूँ। और पहले मैंने सोचा कि बारीक लाइनर लगाऊँ, लेकिन मुझे ना अपनी आईज़ पर बारीक आईलाइनर नहीं अच्छा लगता, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा मोटा आईलाइनर लगाया जो आपको एग्जैक्टली क्लियर हो जाएगा। अच्छा आप देखो यहाँ पर आपको क्लियरली दिखेगा कि मेकअप बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने बहुत ज़्यादा मेकअप किया हुआ है। जो एक्चुअल लुक होता है ना वही आपको दिखेगा। क्योंकि मैं अगर अपनी बात करूँ, मैं बहुत ज़्यादा डार्क मेकअप अगर कर लेती हूँ ना तो मुझे खुद को ही नहीं अच्छा लगता, इसीलिए मतलब मैं इसी तरह का मेकअप करती हूँ। आज तो मैंने फिर भी फाउंडेशन लगाया है, अदरवाइज़ मैं सीसी क्रीम या फिर सीरम ही यूज़ करती हूँ। उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी मस्कारा। अच्छा, जो सीसी क्रीम और सीरम से यूज़ करके जो मैं मेकअप लुक शेयर मतलब मेकअप करती हूँ ना, उसका लुक भी मैं जल्दी आपके साथ शेयर करूँगी। फिर लेंगे हम फ्लफ़ी ब्रश। ब्रश भाई मेरे छुटकी ने सारे तोड़ दिए, उनको गिराती रहती है, तो कुछ भी यूज़ करने से पहले उसको मेरे को टाइट करना पड़ता है। यहाँ पर मैंने जितना भी लूज़ पाउडर लगाया था वो हटा लिया। उसके बाद कॉम्पैक्ट लेंगे, कॉम्पैक्ट अपने फेस पर अच्छे से लगाएंगे। कॉम्पैक्ट जो आपको देता है वो एक नॉर्मल कवरेज देता है, मतलब एक फेस को ना एक स्मूथ बेस दे देता है। आप देखो अभी तक मेरा फेस थोड़े बहुत दाने दिख रहे थे क्योंकि मैंने कोई भी पाउडर एंड ऑल से सेटिंग नहीं की थी। चाहे तो आप लूज़ पाउडर से भी कर सकते हैं, बनाना पाउडर से भी कर सकते हैं। ये वाला मेरा वो पैलेट है जिसे आप लोग बहुत ज़्यादा पूछते हो, इसी का ब्लश मैं यूज़ करती हूँ, ख़त्म होने वाला है। लिया, डस्ट ऑफ किया और अपने स्माइल करके अपने चीक बोन्स पर इसको अच्छे से अप्लाई किया। इसमें जो डार्क शेड है अगर मैं उन्हें यूज़ करती हूँ तो पहले वो शेड मैं अपने हाथ पर निकाल लेती हूँ लाइक this, और अगर वो लाइटर शेड यूज़ करती हूँ जो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है तो उसे मैं डायरेक्ट भी अप्लाई कर लेती हूँ। हल्का सा नोज़ से लेते हुए हम यहाँ पर ब्लशर अप्लाई करेंगे जिससे लुक बहुत प्यारा आता है। तो यस, ब्लशर यहाँ पर मेरा लग गया। उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी हाइलाइटर। हाइलाइटर के लिए मैंने एक छोटा फ्लफ़ी ब्रश लिया, बिल्कुल साफ़ ये ब्रश है। हाइलाइटर लिया, इसमें एक पिंक हाइलाइटर भी, अगर आपको ब्लश और हाइलाइटर एक साथ चाहिए तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हो। और इसका मुझे कलर बहुत प्यारा लगता है, मतलब इसका जो कलर है ना सिल्वर टोन पर है। और जब से मैंने इसको यूज़ करना शुरू किया ना, मेरे को गोल्डन टोन वाले हाइलाइटर ही पसंद आने बंद हो गए हैं। हालांकि मैं लगाती हूँ no doubt, but most of the time मैं इसी को यूज़ करती हूँ जिसे आप लोग पूछते हो। हाइलाइटर आपके मेकअप में बहुत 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 इंपॉर्टेंट होता है, इसी से एक्चुअल ग्लो हमारे चेहरे पर आता है। और यार मेरे हेयर इतने ख़राब हो गए ना, मतलब बेबी हेयर आ रहे हैं क्योंकि हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हुआ शिवी के होने के बाद, बेबी हेयर आ रहे हैं और मेरा जो हेयर टेक्सचर है वो करली है। <laughs> तो आप देखो मेरे हेयर की हालत आगे से क्या हो रखी है, बहुत भयंकर लगते हैं। अच्छा, बात करें मेकअप की, फिर पैलेट में से मैंने ब्राउन शेड लिया, अपनी आईब्रोज़ को सेट किया। इसके अलावा अगर आपके पास कोई आपका पुराना मस्कारा है, पुराना जिसमें ज़्यादा प्रोडक्ट ना हो, उसके थ्रू भी आप अपनी आईब्रोज़ को सेट कर सकते हो, वो भी यार एकदम सही लगता है। और मैं मोस्ट ऑफ द टाइम इसी से करती हूँ, मस्कारा से करती हूँ, ना कि ब्रश और जो अभी मैंने लगाया था यार क्या बोलते हैं उसको <laughs> ब्राउन पैलेट से। और उसके बाद वाटर लाइन में काजल अप्लाई करूँगी, सिर्फ वाटर लाइन में अप्लाई करूँगी काजल। और उसके बाद मैं लूँगी ब्राउन और ऑरेंज जो मैंने आंखों पर यूज़ की थी, उन दोनों शेड का कॉम्बिनेशन एक पॉइंटेड ब्रश में, और उसे अपनी लोअर लैशेज़ के पास लगा लूँगी। इससे क्या है कि आंखों का जो लुक होता है ना वो कंप्लीट हो जाता है। आप देखो कि मैंने बिल्कुल भी डार्क काजल नहीं लगाया, रीज़न यही है कि बहुत ज़्यादा भड़कीली आंखें मुझे नहीं चाहिए थी। उसके बाद लोअर लैशेज़ में मैंने लगाया फिर से आईलाइनर अपर लैशेज़ में भी लगाया, क्योंकि आईलाइनर अगर डबल टाइम लगा लेते हैं ना तो फिर फेक लैशेज़ की बिल्कुल नीड नहीं होती, इतना ज़्यादा प्यारा लुक आता है। बड़ी शांति से बैठी हुई देखो मैं यहाँ पर मेकअप कर रही हूँ, क्योंकि बाहर बच्चों ने इतना आतंक मचा रखा था ना, बहुत ही ज़्यादा। सो यस, यहाँ मेरा आईलाइनर भी लग गया, ऑलमोस्ट मेरा मेकअप जो है वो कंप्लीट हो गया, ऑलमोस्ट के कंप्लीट हो ही गया है। तो अब लिपस्टिक जो मैं अप्लाई करूँगी, ये दो लिपस्टिक का कॉम्बो है। रीज़न ये है देखो इसको लगाने का, अगर आपके पास लिप लाइनर नहीं है तो आप इस तरह से लगाओ, अदरवाइज़ लिप लाइनर के साथ लगा लो, क्योंकि न्यूड शेड हम जब भी लगाते हैं ना तो उसमें लिप लाइनर की नीड होती ही होती है, वरना यार न्यूड लिपस्टिक बहुत ही गंदा लुक देती है, मतलब बहुत ज़्यादा गंदी लगती है। तो यस, यहाँ पर मैंने डार्क शेड से अपनी लिप्स की आउटलाइन की और फिलिंग जो मैं करूँगी न्यूड शेड से करूँगी। दोनों ही लिपस्टिक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिपस्टिक ये वाली भी बहुत ज़्यादा प्यारी है, लेकिन जब से न्यूड शेड लगाना शुरू किया ना, डार्क अपने ऊपर अच्छा ही लगता है, और अगर लगा भी लेती हूँ ना तो थोड़ी देर में हटा ही देती हूँ मैं उसको। ये वाली लिपस्टिक मैं स्टार्टिंग से ही मतलब मेरी मोस्ट फेवरेट रही है, सेडक्ट्रस ये है, और इसके लिए कमेंट भी बहुत ज़्यादा आते हैं। तो ये आप देखो लिप्स पर अप्लाई करती ही ना इसका मतलब ग्लो ही कुछ और आता है, और पूरा मेकअप तभी अच्छा लगता है जब आप लिपस्टिक अप्लाई कर लेते हो। उसके बाद मैं अपने करूँगी हेयर सेट, जो कि थोड़े मुश्किल हो जाते हैं मुझे सेट करने। तो उससे पहले यार मैं भूल गई थी यहाँ पर कि मैंने मेकअप फिक्सर नहीं लगाया। शुगर ब्रांड का ये फिक्सर है जिसमें आपको शाइनी गोल्डन पार्टिकल्स मिलेंगे। तो मैंने फिक्सर अप्लाई किया, और ये जो आप साइड से मेरे बेबी हेयर देख रहे हो ना, आजकल मुझे इन्हें छुपाना बड़ा ही मुश्किल हो गया है। जब ये अच्छे से सूख जाएगा उसके बाद मैं अपने हेयर में अप्लाई करूँगी सीरम। बहुत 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 अच्छा सीरम है। अगर आपके फ्रिजी हेयर है ना तो यार इसको ट्राई करके देखो, मज़ा आ जाएगा, इतना प्यारा प्रोडक्ट ये है। अपने हेयर में मैंने इसे अच्छे से अप्लाई किया और ये बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लगता। एक पंप या मैक्सिमम जब कभी ज़्यादा हेयर ख़राब हो दो पंप सफिशेंट होते हैं मेरे हेयर के लिए, तो प्रोडक्ट भी बहुत ज़रा सा यूज़ होता है। सो यस, अब हो जाते हैं रेडी, और ज्वेलरी एंड ऑल पहनकर ये आया मेरा फाइनल लुक। कमेंट करके बताना कैसा लगा, ट्राई ज़रूर करके देखना क्योंकि बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसके बाद मैंने ये ग्रीन वाली साड़ी शूट की थी और भी बहुत सारी साड़ी शूट की थी। तो ये वाला मेकअप लुक क्योंकि सबसे ज़्यादा मांगा जा रहा था मुझसे, तो मैं बता दूं ये वही है जो अभी मैंने आपके साथ शेयर किया है। सेम डे ही ये सारी वीडियोस मैंने शूट की थी। पसंद आए तो ज़रूर इस मेकअप लुक को ट्राई करके देखिएगा। सभी प्रोडक्ट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत आसान है यार, पता है मेरे को भी वीडियो बनाते बनाते मेकअप करना है, वरना मुझे कुछ भी नहीं आता था। मैं सिर्फ एक मॉइस्चराइज़र फेस पर लगाती थी, लिपस्टिक बिंदी लगाती थी और बाहर निकल जाती थी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करके देख सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। Bye bye.